मेरे पहरे देश वासियों नमस्कार कोरोना की दूसरी वेव और दूसरी वेव से हम भारत वासियों की लड़ाई जारी है दुनिया के अनेग भारत भी इस लड़ाई के दौरान बहुत बड़ी पीड़ा से गुज़रा है हम में से कई लोगों ने अपने परीजनों को अपने परीचितों को खोया है ऐसे सभी परिवारों के साथ मेरी पूरी संवेदना है साथियों बीते सो वर्षों में आई यह सबसे बड़ी महामारी है त्रास्दी है इस तरह की महामारी आधुनिक विश्व ने न देखी थी न अनुभव की थी इतनी बड़ी वैस्ट्विक महामारी से हमारा देश कई मोर्चों पर एक साथ लड़ा है कोविड अस्पताल बनाने से लेकर आई सु यू बेट्स की संख्या बढ़ानी हो भारत में वेंटिलेटर बनाने से लेकर टेस्टिंग लैप्स का एक बहुत बड़ा नेटवर्क तयार करना हो कोविड से लड़ने के लिए बीते सबा साल में ही देश में एक नया हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्टर तयार किया गया है सेकंड वेव के दोरान अप्रेल और मई के महने में भारत में मेडिकल ऑक्सिजन की डिमांड अग कल्पनिय रुप से बढ़ गई थी भारत के इतिहास में कभी भी इतनी मात्रा में मेडिकल ऑक्सिजन की जरुरत कभी भी महसुश नहीं की गई इस जरुरत को पूरा करने के लिए युद्ध स्तर पर काम किया गया सरकार के सभी तंत्र लगे ऑक्सिजन रेल चलाई गई एरफोर्स के विमानों को लगाया गया नव सेना को लगाया गया बहुती कम समय में लिक्वीड मेडिकल ऑक्सिजन के प्रोडुक्शन में दस गुना से जादा बढ़ाया गया दुनिया के हर कौने से जहां कही से भी जो कुछ भी उपलब्द हो सकता था उसको प्राप्त करने का भर्सक प्रयास किया गया लाया गया इसी तरह जरूरी दमाओं के प्रोडुक्शन को कई गुना बढ़ाया गया विदेशों में जहां भी दवाया उपलब्द हो वहां से उन्हें लाने में कोई कोर कसर बाकी नहीं छोड़ी गई साथियों कोरोना जैसे अद्रश्य और रूप बदलने वाले दुश्मन के खिलाप लड़ाई में सबसे प्रभावी हत्यार कोवीड प्रोटोकॉल है मास्क दोगज की दूरी और बाकी सारी सावधानिया उसका पालन ही है इस लड़ाई में वैक्सिन हमारे लिए सुरक्षा कबच की तरह है आज पूरे विश्व में वैक्सिन के लिए जो मांग है उसकी तुलना में उत्पादन करने वाले देश और वैक्सिन बनाने वाली कमपनिया बहुत कम है इनी इनी है कलपना करिए कि अभी हमारे पास भारत में बनी वैक्सिन नहीं होती तो आज भारत जैसे विशार देश में क्या होता आप पिछले पचास साथ साल का इतिहास देखेंगे तो पता चलेगा कि भारत को विदेशों से वैक्सिन प्राप्त करने में बसंकों लग जाते थे विदेशों में वैक्सिन का काम पूरा हो जाता था तब भी हमारे देश में वैक्सिनेशन का काम सुरू भी नहीं हो पाता था पोलियों की वैक्सिन हो स्मॉल पॉक्स जहां गाव में हम इसको चेचक कहते हैं चेचक की वैक्सिन हो है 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 पीटाइटिस बी की वैक्सिन हो इनके लिए देश वास्यों ने दसकों तक इंतजार किया था जब 2014 में देश वास्यों ने हमें सेवा का हुसर दिया तो भारत में वैक्सिनेशन का कवरेश 2014 में भारत में वैक्सिनेशन का कवरेश सिर्फ साथ परसंड के आसपास था साथ प्रतिशत के आसपास था और हमारी दृष्टी में यह बहुत चिंता की बात थी है जिस रप्तार से भारत का टिका करण कारेकम चल रहा था उस रप्तार से देश को सत प्रतिशत टिका करण कवरेश का लग्सा हासिल करने में करीब करीब 40 साल लग जाते हैं हमने इस समस्या के समाधान के लिए मिशन इंद्रधनुष को लॉंच किया हमने ताय किया कि मिशन इंद्रधनुष के मांतम से युद्धस्तर पर वैक्शिनेशन किया जाएगा और देश में जिसको भी वैक्शिनेशन की जरुत है उसे वैक्सिनेशन देने का प्रयास होगा हमने मीशन मोड में काम किया और सिर्फ सिर्फ पांच छे साल में ही वैक्सिनेशन कवरेज 60 प्रतिशत से भढ़कर 90 प्रतिशत से भी जादा हो गई 60 से 90 यानि हमने वैक्सिनेशन की स्पीड भी भढ़ाई और दायरा भी बढ़ाया हमने बच्चों को कही जान लेनवाब बिमारियों से बचाने के लिए के कई नए टीकों का भी भारत के टीका करन अभ्यान का इसा बना दिया हमने इसलिए किया क्योंकि हमें हमारे देश के बच्चों की चिंता थि गरीब की चिंता थी, गरीब के उन बच्चों की चिंता थी, जिने कभी टीका लगी नहीं पाता था। गिरने लगी कि अब भारत कैसे इतनी बड़ी आबादी को बचा पाएगा। लेकिन साथियों जब नियत साफ होती हैं, निती स्पस्ट होती हैं, निरंतर परिस्रम होता है, तो नतीजे भी मिलते हैं। हर आशंका को दर किनार करके भारत ने एक साल के भीतर ही एक नहीं बलकि दो मेड इन इंडिया वैक्सिन लॉंच कर दी। हमारे देश ने देश के वैज्ञानिकों ने दिखा दिया कि भारत बड़े बड़े देशों से पीछे नहीं है। आज जब मैं आप से बात कर रहा हूँ तो देश में तेईस करोड से ज़्यादा वैक्सिन की डोच दी जा चुकी हैं। तेईस करोड साथियों हमारे यहां कहा जाता है विश्वासे न सिद्धी ही। हमारे प्रयासों में हमें सफलता तब मिलती हैं जब हमें स्वयम पर विश्वास होता है। हमें पुरा विश्वास था कि हमारे विज्ञानिक बहुती कम समय में वैक्सिन बनाने में सफलता हासिल कर लेंगे। इसी विश्वास के चलते जब हमारे वैक्जानिक अपना रिसर्च वर्क करी रहे थे तबी हमने लॉजिस्टिक्स और दूसरी तैयारिया शुरू कर दी थी। आप सब भली भाती जानते हैं कि पिछले साल याने एक साल पहले पिछले साल अप्रिल में जब कोरोना के कुछी हजार केस थे उसी समय वैक्सिन टास्क फोर्स का गठन कर दिया गया था। भारत में भारत के लिए वैक्सिन बनाने वाली कंपनियों को सरकार ने हर तरह से सपूर्ड किया। वैक्सिन निर्माताओं को क्लिनिकल ट्राइल में मदद की गई रिसर्ट और डेवलप्मेंट के लिए जरूरी फंड दिया गया। हर स्तर पर सरकार उनके साथ कंदे से कंधा मिला कर चली। आत्म निर्भर भारत पैकेज के तहट मिशन कोविड सुरक्षा के माद्यम से भी उन्हें हजारों करोड रुपे उपलब्द कराए गए। पिछले काफी समय से देश लगातार जो प्रयास और परिश्रम कर रहा है उससे आने वाले दिनों में वैक्सिन की सप्लाई और भी ज़्यादा बढ़ने वाली हैं। आज देश में साथ कमपनियां विभिन्न प्रकार की वैक्सिन का प्रोडॉक्षन कर रही हैं। तीन और वैक्सिन का ट्रैल भी एडवांस टेज पर चल रहा है। वैक्सिन की उपलब्दता बढ़ाने के लिए दूसरे देशों की कमपनियों से भी वैक्सिन खरेद्य की प्रक्रिया को तेज किया गया है। इदर हाल के दिनों में कुछ एक्सपर्स द्वारा हमारे बच्चों को लेकर भी चिंता जताई गई है। इस दिशा में भी दो वैक्सिन का ट्रैल तेजी से चल रहा है। इसके अलावा अभी देश में एक नेजल वैक्सिन नेजल वैक्सिन पर भी रिसर्च जारी है। इसे सिरीन से न देकर नाक में स्प्रे किया जाएगा। देश को अगर निकट भविष में इस वैक्सिन पर सफलता मिलती है तो इससे भारत के वैक्सिन अभ्यान में और जादा तेजी आएगी। साथियों, इतने कम समय में वैक्सिन बनाना अपने आप में पूरी मानवता के लिए बहुत बड़ी उपलब्दी है। लेकिन इसकी अपनी सिमाये भी हैं। वैक्सिन बनने के बाद भी दुनिया के बहुत कम देशों में वैक्सिनेशन प्रारम हुआ। और जादा कर सम्रुद्ध देशों में ही शुरू हुआ। WHO ने वैक्सिनेशन को लेकर गाइडलाइंज दी। वैज्यानिकों के वैज्यानिकों ने वैक्सिनेशन की रुप्रेखा रखी। और भारत ने भी जो अन्य देशों की बेस्ट प्राक्रिसिस थी। विश्व स्वास्त संगर्षन WHO के मानक थे। उसी आधार पर चरण बद तरीके से वैक्सिनेशन करना तै किया। केंदर सरकार ने मुख्यमंत्रियों के साथ हुई अनेकों बैठकों से जो सुझाओं मिले। संसत के विविन दनों के साथ्यों द्वारा जो सुझाओं मिले। उसका भी पुरा ध्यान रखा इसके बाद ही ये तै हुआ कि जिने कोरोना से जादा खत्रा है उन्हें प्राथिक्ता दी जाएगी। इसलिए ही हेल्थ वर्कर्स, फ्रंट लाइन वर्कर्स, साथ वर्ष के आयू से जादा के नागरीक, बीमारियों से ग्रत्रीत, पैतालिस वर्ष से जादा आयू के नागरीक, इन सभी को वैक्सिन पहले लगनी शुरू हुए। आप कल्पना कर सकते हैं कि अगर कोरोना की दूसरी वेव से पहले हमारे फ्रंट लाइन वर्कर्स को वैक्सिन नहीं लगी होती, तो क्या होता? सोचिये, हमारे डॉक्टर, नर्सिंग स्टाप को वैक्सिन ना लगी, तो क्या होता? अस्पतालों में सफाई करने वाले हमारे भाई बहनों को, एम्बुलन्स के हमारे ड्राइवर्स भाई बहनों को वैक्सिन ना लगी होती, तो क्या होता? जादा से जादा हेल्थ वर्कर्स को वैक्शिनेशन होने की बज़त से ही वो निश्चिन्थ होकर दूसरों की सेवा में लग पाएं लाखों देश वास्यों का जीवन बचा पाएं लेकिन देश में कम होते कोरोना के मामलों के बीच केंद्र सरकार के सामने अलग अलग सुझाओ भी आने लगे बिन बिन मांगे होने लगी पूछा जाने लगा सब कुछ भारत सरकारी क्यों तै कर रही है राज्य सरकारों को छूट क्यों नहीं दी जा रही है राज्य सरकारों को लॉकडाउन की छुट क्यों नहीं मिल रही है बन साइज दस नॉट फिट आल जैसी बातें भी कही गई दलिल ये दी गई कि सम्विधान में चुकी हिल्थ आरोग्य प्रमुक रूप से राज्य का विशय है इसलिए अच्छा है कि सब राज्य ही करें इसलिए इस दिशा में एक सुरुवात की गई भारत सरकार ने एक ब्रहत गाइडलाइन बना कर राज्यों को दी ताकि राज्य अपनी आवशक्ता और सुविधा के अनुसार काम कर सके स्थानिय स्थर पर कॉरोना करिफ्यू लगाना हो माइक्रो कंटेन्मेंट जोन बनाना हो इलाज से जुड़ी व्यवस्ताएं हो भारत सरकार ने राज्यों की इन मांगों को स्विकार किया साथियों इस साल सोला जन्वरी से शुरू होकर अप्रिल महिने के अन्त तक भारत का वैक्सिनेशन कारक्रम मुख्य तह केंद्र सरकार की देख रख में ही चला सभी को मुप्त वैक्सिन लगाने के मार्क पर देश आगे बढ़ रहा था देश के नागरिक भी अनुशाथन का पालन करते विए अपनी बारी आने पर वैक्सिन लगवा रहे थे इस बीच कही राज्य सरकारों ने भी कहा कि वैक्सिन का काम डिसेंट्रलाइज किया जाएं और राज्यों पर छोड़ दिया जाएं तरह तरह के स्वरूठे जैसे कि वैक्सिनेशन के लिए एज ग्रूप क्यों बनाए गए दूसरी तरफ किसे ने कहा कि उम्र की सीमा आखिर केंदर सरकार ही क्यों तै करें कुछ आवाजे तो ऐसी भी उठी कि बुजुर्गों का वैक्सिनेशन पहले क्यों हो रहा है बाती भांती के दभाव भी बनाए गए देश के मिडिया में मिडिया के एक वर्ग ने इसे केंपेन के रुप में भी चलाया साथ यो काफी चिंतन मनन के बात इस बात पर सहमती बनी कि राज्य सरकारें अपनी तरब से भी प्रयास करना चाहती है तो भारत सरकार को क्यों इतराज हो और भारत सरकार से जो विवस्ता चली आ रही थी, उसमें प्रोग के तोर पर एक बढ़लाव किया गया, हमने सोचा कि राज्ये ये मांग कर रहे हैं, उनका उत्सा है, तो चलो भाई, पचीस प्रतिशत का काम उन्हीं को सुपरुत कर दिया जाए, उन्हीं को दे दिया जाए, स्वाबावी है एक मई से राज्यों को पचीस प्रतिशत काम उनके हवाले कर दिया गया, उसे पुरा करने के लिए उन्होंने अपने अपने तरीके से प्रयास भी किये, इतने बड़े काम में किस तरह की कठिनाईया आती हैं, ये भी उनके ध्यान में आने लगा, उनको पता चला, पूरी दुनिया में वैक्सिन की क्या स्थिती हैं, इसकी सच्चाई से भी राज्य परिचीत हुएं, और हमने देखा, एक तरफ मई में सेकंड वेव, दूसरी तरफ वैक्सिन के लिए लोगों का बढ़ता रुजान, और तीसरी तरफ राज्य सरकारों की कठिनाईयां, मई में दो सब्ता बितते बितते, कुछ राज्य खुले मन से ये कहने लगे, कि पहले वाली व्यवस्ता ही अच्छी थी, धीरे धीरे इसमें कई राज्य सरकारें जूरती चली गई, वैक्सिन का काम राज्यों पर छोड़ा जाए, जो इसकी वकालत कर रहे थे, उनके विच विचार भी बदलने लगे, एक अच्छी बात रही कि समय रहते, राज्य पुनर विचार की मांग के साथ फिर आगे आए, राज्यों की इस मांग पर हमने भी सोचा कि देश्वाश्यों को तकलीफ ना हो, सुचारू रूप से उनका वैक्सिनेशन हो, इसके लिए एक माई के पहले वाली, याने एक माई के पहले सोला जनवरी से, अप्रिल अंतर तक जो विवस्ता थी, पहले वाली पुरानी विवस्ता को फिर से खुल लागू किया जाए, साथियों, आज ये निर्ने लिया गया है, कि राज्यों के पास वैक्सिनेशन से जुड़ा, जो 25 प्रतिशत काम था, उसकी जिम्मेदारी भी भारत सरकार उठाएगी, ये विवस्ता आने वाले दो सप्ता में लागू की जाएगी, इन दो सप्ता में केंद्रव और राज्य सरकारे मिलकर, नई गाइड्लेंज के अनुसार आवश्यक तैयारी कर लेगी, संयोग है कि दो सप्ता बात 21 जून को ही अंतराश्य योग दिवस भी हैं, 21 जून सुमवार से देश के हर राज में 18 वर्षे उपर की उम्र के सभी नागरिकों के लिए भारत सरकार राज्यों को मुप्त वैक्सिन मुहया कराएगी, वैक्सिन निर्माताओं से कुल वैक्सिन उत्पादन का 75 प्रतिशत हिस्सा भारत सरकार खुद ही खरिद कर राज्य सरकारों को मुप्त देगी, यानि देश की किसी भी राज्य सरकार को वैक्सिन पर कुछ भी खर्च नहीं करना होगा, अब तक देश के करोडों लोगों को मुप्त वैक्सिन मिली हैं, अब अठारा वर्ष की आउ के लोग भी इसमें जुड जाएंगे, सभी देश वाच्चों के लिए भारत सरकार ही मुप्त वैक्सिन उपलब्त करवाएगी, गरीब हो, निम्न मद्यमबर्ग हो, मद्यमबर्ग हो या फिर उच्चवर्ग, भारत सरकार की अभ्यान में मुप्त वैक्सिन ही लगाई जाएगी, हाँ, जो व्यक्ति मुप्त में वैक्सिन नहीं लगवाना चाहते, प्राइवेट अस्पताल में वैक्सिन लगवाना चाहते हैं, उनका भी ध्यान रखा गया है, देश में बन रही वैक्सिन में से 25 प्रतीशत प्राइवेट सेक्टर के अस्पताल सीधे ले पाएं ये व्यवस्ता जारी रहेगी प्राइवेट अस्पताल वैक्सिन की निर्धारित कीबत के उपरांट एक डोज पर अधिक्तम एक सो पचास रुप्य ही सर्विस चार्ज ले सकेंगे इस्टी निगरानी करने का काम राज्य सरकारों के पास ही रहेगा साथियों हमारे सास्त्रों में कहा गया है प्राप्य आपदम न व्यथते कदाचित उद्योगम अनू इच्छती चा प्रमत्त अर्थात विजेता आपदा आने पर उससे परेशान होकर हार नहीं मानते बल्कि उद्यम करते हैं परिश्रम करते हैं और परिश्थिती पर जीत हासिल करते हैं कोरोना से लड़ाई में 130 करोड से अधिक भारतियों ने अभी तक की यात्रा आपसी सहयोग दिन रात मेहनत करके तै की है आगे भी हमारा रास्ता हमारे स्वरम और सहयोग से ही मजबुत होगा हम वैक्सिन प्राप्त करने की गती भी बढ़ाएंगे और वैक्सिनेशन अभ्यान को भी और गती देंगे हमें याद रखना है कि भारत में वैक्सिनेशन की रफ्तार आज भी दुनिया में बहुत तेज हैं अनेग विक्षित देशों से भी तेज हैं हमने जो टेक्नोलोजी प्लेट्फरम बनाया है कोविन उसकी भी पूरी दुनिया में चर्चा हो रही है अनेग देशों ने भारत के इस प्लेट्फरम को इस्तिमाल करने में रुची भी दिखाई हैं हम सब देख रहे हैं कि वैक्षिन की एक एक डोज कितनी महत्वपों है हर डोज से एक जिंदगी जुड़ी हुई है केंद्र सरकार ने ये व्यवस्ता भी बनाई हैं कि हर राच को कुछ सब्ता पहले ही बता दिया जाएगा कि उसे कब कितनी डोज मिलने वाली है मानवता के इस पवित्र कार्य में वाद विवाद और राजनितिक छीटा कसी से ऐसी बातों को कोई भी अच्छा नहीं मानता है वैक्षिन की उपलब्दता के अनुसार पूरे अनुसासन के साथ वैक्षिन लगती रहे देश के हर नागरी तक हम पहुँच सके ये हर सरकार, हर जन प्रतिनी दी, हर प्रशासन की सामुहिक जिम्मेदारी है प्रिय देश वाक्षियों, टीका करण के अलावा, आज एक और बड़े फैसले में, उस फैसले से मैं आपको अवगत कराना चाहता हुँच्छले वर्ष, जब करोना के कारण, लोगडाउन लगाना पड़ा था, तो प्रधान मंत्री गरीब कल्यान, अन्य योजना के तहर, आठ महिने तक, असी करोड़ से अधिक देश वास्यों को, मुप्त राशन की ववत्ता हमारे देश ने की थी, इस वर्ष भी दूसरी वेव के कारण, मई और जून के लिए भी इस योजना का विस्तार किया गया था, आज सरकार ने फैसला दिया है, कि प्रधान मंत्री गरीब कल्यान अन्य योजना को, अब दिपावली तक आगे बढ़ाये जाएगा, महामारी के इस समय में, सरकार गरीब की हर जरुवत के साथ उसका साथ ही बनकर खड़ी है, यानि नवंबर तक असी करोड से अधिक देश वाशियों को, हर महिने पै मात्रा में मुप्त अनाज उपलब्दक होगा, इस प्रयास का मकसद यही है, कि मेरे किसी भी गरीब भाई बहन को, उसके परिवार को भूखा सोना न पड़े, साथियों, देश में हो रहे, इन प्रयासों के बीच, कई छेत्रों से वैक्सिन को लेकर, भ्रम और अफ्वाओं की जानकारी, चिंता बढ़ाती है, यह चिंता भी मैं आपके सामने व्यक्त करदा चाहता हूँ, जब से भारत में वैक्सिन पर काम शुरू हुआ, तब ही से कुछ लोगों द्वारा ऐसी बाते कही गई, जिससे आम लोगों के मन में शंका पैदा हो, कोशिच यह भी हुई, कि भारत के वैक्सिन निर्मारताओं का होसला पस्थ पढ़ जाए, और उनके सामने अनेक प्रकार की बाधाएं आए, जब भारत की वैक्सिन आई, तो अनेक माध्यमों से शंका, आशंका को और बढ़ाया गया, वैक्सिन न लगवाने के लिए भाती भाती के तरक प्रचारित किये गए, इन्हें भी देश देख रहा है, जो लोग वैक्सिन को लेकर आशंका पैदा कर रहे हैं, अफ़ाएं फैला रहे हैं, वो भोले भाले भाई बहनों के जीवन के साथ बहुत बड़ा खिलवार कर रहे हैं, ऐसी अफ़ाओं से सतर्क रहने की जरुवत है, मैं भी आप सबसे समाज के प्रबुद्ध लोगों से, युवाओं से अनुरोग करता हूँ, कि आप भी वैक्सिन को लेकर जागरुकता बढ़ाने में सहयोग करें, अभी कई जगहों पर कोरोना कर्फू में धिल दी जा रही हैं, लेकिन इसका मटलब ये नहीं, कि हमारे बीच से कोरोना चला गया है, हमें सावधान भी रहना है, और कोरोना से बचाव के नियमों का भी सक्ति से पानन करते रहना है, मुझे पूरा विश्वास है, हम सब कोरोना से इस जंग में जीतेंगे, भारत कोरोना से जीतेगा, इनी सुपकामराओं के साथ आप सभी देश्वासियों का बहुत बहुत धन्यवाद, मुझे आप सिसकत का बहुत लillा गरत का बहुत पूराँ ज़ देश्यों के साथ यह बयुतावरादें,